हलो गुड मॉर्निंग नमस्ते हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है मेरी ये प्यारी सी नींथ ओ सॉरी आपको बताना भूल गया रिशान एन हिमानी आर अवे फॉर फ्यू वीक्स आज के व्लॉग में आप देखेंगे मेरा पहला सोलो वीकेंड तो शुरू करते हैं सुबा साड़े ग्यारा बजे दिन के बारा बजे मेरी मॉनिंग हो गई है अब नवाब को खाना देते हैं उसे घुमा के लाते हैं थोड़ी देर बाइदर में बारा बज गए हैं आज में साड़े ग्यारा बजे उठा है मुझे डिश्वाशिंग मशीन यूज करनी नी आती इसलिए देखो क्या अरोर खाया है जो मैंने यूज किया है मैंने वैसी फिंक दिए भार साफ की है मैंने वैसे इसको भी फोल लिए जाए आप देखो धूप कैसी खिली हुई है भार मैं उठाई लेट हूँ आज हाँ भी नवाब खाने का टाइम हो गया मैं आता हूँ अभी रुख जागा अच्छा लगे हाथ पहले मैं चाय चड़ा देता हूँ ये गरम हो रहा है नवाब का खाना ये भी गरेट कर रहा होगा सुवे से भाई खाना चला गया खाना नहीं दिया तुने आने का भी दे देते नवाब आजा वो देखो आ रहा है साथ साथ चाभ आजा वेट कर मैं पानी बदलता हूं तेरा रुख जा और तेरा बर्तन साफ करता हो गई चाय चड़ गई, सिम में हो गई अब हम नवाब को लेके चलते हैं घुमाने के लिए नवाब, आजा कितने बढ़िया धूप है अब जब बारा बजे उड़ोंगा तो धूप तो नजर आईगी यह देखो आप हमारे गर के सामने, पूरा कंस्ट्रक्शन हो रहा है आजकल वह सामने जो पीछे कोल से है, वहां के लिए रोड बनाई जा रही है अगले दो-तिन महीनों में शाहिद यह तैयार हो जानी चाहिए अज सुबह हमारा प्रोग्राम तब फिशिंग करने जाने के लिए लेकिन आज हावा बहुत है तो जब हावा काफी होती है तो फिशिंग पे हम जाते नहीं है क्यांकि जो लाइन होती है वो इधर उधर होती रहती है वो इक जगे पर श्टिल नहीं रहती है देखो मौसम अज कितना उपर नीचे हो रहा है कभी ढूप है कभी च्छाम है और हवा कंटीरियंस है और यह हमारी आदेगंटी की वाउंग श्टम हो रही है और चल रहे हैं घर की दरफ उसके बाद मुझे दो तीन खांग करने है सबसे पहले तो खास काटनी है मेल्वन की खास हर दूसरे हफ़ते में बढ़ जाती है और सफाई करनी है क्योंकि जब से रिशान और उसकी ममा गए हुए मेने घर में मैस मचा के रखी हुई है तबाई मची हुई है घर में चाह अपनी तयार होगी होगी देखते हैं दिन के एक बजे हम दल्द हुमें तेरा मत सोच पराया हुँ हमारी मॉर्निंग तो अब हुई है जब हमारे आत में चाह आ जाए एक बजे वाह चाह खतम और काम शुरू सबसे पहला काम है आज का घास काकनी है मुझे फ्रंट यार और बैक यार्ड की होता क्या है कि अगर मेल्वन में दो-तिन दिन बढ़िया धूप पड़ जाया ना घास एक तमसे आसमान में पहुंच जाती है दिन के डेड़ वजे यह वाला पैच तो हो गया अब बारी है इस वाले पैच की और यह जो साइट से हैं यह वाली इसको मैं अभी अलग तरीके से काटता हूँ दिखाता हूँ आपको यह देखो इतनी सारी घास जो है इस छोटे से पैच से हाई है हमें मेलवन में बखरी पालना भी अलाउड नहीं है नहीं तो यार मैं छोटी सी बखरी पाल लेता उसको खास खिलाता यह वाली और दूद भी देती हो यह आजकल आप लोग हमारी सबजी आ देख रहे हो यह जो सबजी आ है यह अलमोस्स डेट हो चुकी है यह मैंने थोड़ी दो चार रखी हुई है जो सिर्फ बीज के लिए अब हम लोगों को जो गार्डन है वो सेट करना है सरदियों के लिए तो यह जो आप देख रहे हैं यह सारी जब ठंड पढ़ने लगी है तो सब यह खतम होने लगी है अब इसमें जो एक दो दो फल बचे होए वो खाली बीच के लिए है अगले साल के लिए बस बाकि यह ओल्मोस्स गार्डन जो है वो डेड हो चुका है अब अगले अफते में बीज लेके आऊंगा सरदिय अब घास को साफ किया जाए बलोवर से यह देखिए गार्डन अब आप लोग हो गया ना बिल्कुल बढ़िया दिन के धाई बजे घर की सफाई आप सभी लोगों से सभीने निवेदन यह है कि अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए अपने साथें और मित्रों को भी हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए प्रोच साहित कीजिए और अपने सुझाओ हमें अपने कमेंट के द्वारा पहुँचाए ताकि हम अपने वीडियो को और बहतर कर सकें धन्यवाद सफाई के बाद कप्रेद होते हैं एक धंटे बाद ये कपड़े साफ हो जाएंगे और उसके बाद ड्रायर लें काम खताब तीन बजे नेट्फ्रिक्स टाइम चार बजे लंच टाइम आज का लंच जो है ना सही में बहुत पॉस्टिक है चिकन सुप्रीम है वो भी मैंने मेरिनेटिट किया हुआ है तंदूरी मेरिनेशन में और उसके साथ में है वेजटेबल ब्रॉकली कैरेट्स कॉलिफ्लार वगेरा और इनको पकाराओं में अपने एर फ्रायर में उपर से दही वाली चटनी इस खाने को खाने का अल्टिमेट मज़ा पता है कहां पर है आप लोगों को आप बेड पे लेटे वह हो लेट के आराम से अपने बेड पे अपने प्लेट रखी हुई हो आप इसे खा रहे हो और सामने जो है मूवी चल रही हो इससे बढ़िया कुछ नहीं है आप लोग भी बेड में एक बार खाना ट्राइ करें और हाँ अपने एक्सपिरियंस जरूर लिखें कमेंट में शाम के साड़े पाँच बजे अब हम चल रहे हैं नवास भाई के घर आज उन्होंने हमें अपने घर बुलाया इफ्तारी के लिए ये लीजिए पहुंच गए नवास भाई के घर बहुत ही मज़ेदार खाना शुक्रिया नवास भाई रात के नौ बजे अपना डिनर तो हो गया अब इस नवाब को भी डिनर दे देते हैं ये भी वेट कर रहा होगा अंधेरा कायम हो गया है तो इन ब्लाइंड्स को अब गिराए जाए रात के बारा बजे वे आयाम टाइम ये है मेरा छोटा सा अखाड़ा एक्सराइस फिनिष रात के डेड़ बजे रात के डेड़ बजे अंधेरा चारी और हैंड्स को बटियोग गाप्डाश की बजेड आऊ रल्ण ये भी वेड़ की अंधे में इन लुचकत झाल बज़ा झाल क्ड़ब्स क्वेश्टेश्टेश्टेश्स क्वेश्टेश्स पत्यू आए क्वेश्टेश्स झाल झाल झाल